अगली खबर की ओर बढ़ते हैं तो अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर रांची की प्राचीन नगरी चुटिया में खासा उत्साह देखा जा रहा है। दरअसल चुटिया राम मंदिर के मुख्य पुजारी बाबा गोकुल जी को अयोध्या आने का निमंत्रण मिला है और इस पूरे मामले पर राम मंदिर के पुजारी से बातचीत की है हमारे संवाददाता अंजनी कुमार ने।
आप देख रहे हैं Samachar Plus. 22 जनवरी का दिन ऐतिहासिक होने वाला है क्योंकि अयोध्या में भगवान राम का जो मंदिर है, रामलला का जो मंदिर है, उसका विधिवत उद्घाटन होना है और पूरे देश में इसको लेकर एक चर्चा है और कई मंदिरों में जो है लगातार किन बाबाओं को आना है, तमाम लोगों को जो है इनविटेशन कार्ड और लेटर पहुंच रहे हैं। और रांची में इस वक्त हम रांची की जो प्राचीन नगरी है चुटिया, वहाँ है और ये लगभग साढ़े तीन सौ साल पुराना श्री राम भगवान का मंदिर है। और यहाँ के जो पुजारी हैं गोकुल जी, उन्हें निमंत्रण पत्र आया है और वो बेहद खुश हैं क्योंकि ये वहाँ अयोध्या के लिए रवाना होंगे। और ये देखेंगे उनके हाथ में प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने के लिए ये देखेंगे बाबा गोकुल जी, पता राम मंदिर चुटिया झारखंड, और उनका मोबाइल नंबर भी है। तो इन्हें जाना है, ये भी बेहद उत्साहित हैं क्योंकि चुटिया राम मंदिर के ये पुजारी हैं। बाबा बताइए कैसा लग रहा है अब आपको अयोध्या जाना है?
हाँ, अयोध्या निमंत्रण कार्ड मिला है और अयोध्या जाना है। और रांची से और कोई कोई जा रहे हैं, तपोवन वाले महंत जा रहे हैं और संकट मोचन वाले महंत जा रहे हैं। और यहाँ से हम मुख्य उत्तराधिकारी पुजारी हैं और यहाँ से हम भी जा रहे हैं चुटिया राम मंदिर से। और और रांची में और कहीं कहीं होगा।
वहाँ जाने के लिए क्या-क्या तैयारियां आपने की हैं?
हाँ, तैयारियाँ ये है कि, कि अपना नियम से जाना है। हाँ, अपना और एक वो हमारे साथ जा रहे हैं, लेकिन वहाँ तो हम लोग का ऐसे निमंत्रण मिला है कि एक कार्ड में एक ही जा सकते हैं, दूसरा कोई नहीं जा सकता है। इसीलिए चुटिया राम मंदिर से हम अकेले जा रहे हैं और कोई साथ जाएंगे लेकिन वहाँ और दूसरे आश्रम में रुकेंगे।
ये मान लीजिए प्रधानमंत्री से मिलने का मौका मिलेगा तो क्या आप मिलेंगे, बात करेंगे?
देखिए, वो इतना बहुत भीड़ रहेगा, हजारों संख्या में भीड़ रहेगा, लेकिन हम लोग का मौका मिल जाएगा तो बात करेंगे राम मंदिर के बारे में। प्राचीन राम मंदिर है, यहाँ के बारे में कुछ चर्चा उठाएंगे कि भाई एक बार चुटिया राम मंदिर भी प्रधानमंत्री जी आए।